नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में।
आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही बढ़िया सा आलू का नाश्ता। अब आप कहेंगे कि ये तो सभी को पता है कि आलू में से तो कई सारी चीज़ें बनती हैं, टिक्की है, पराठे हैं, और आज जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ ना, ये इतना टेस्टी लगता है। बच्चों को दीजिए टिफ़िन में या कोई मेहमान आ गया तो भी आप ये बना सकते हैं, और कच्चे आलू में से हैं तो उबालने की भी झंझट नहीं। उसके लिए आपको चाहिए तीन आलू। इसके ऊपर का आपको छिलका निकाल लेना है और तीन आलू देखिए मैंने बड़े लिए हैं, छोटे नहीं। छोटे अगर आप लेते हैं ना तो पाँच से छः लीजिएगा, मैंने बड़े लिए इसलिए मैंने तीन ही लिए हैं। और छिलका निकाल लिया है, पानी से वॉश कर लिया है। अब इसे देखिए छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेना है। जैसे देखिए आलू में से हम वो स्माइलीज आते हैं वो तो खाते हैं मार्केट से लाकर, फ्रेंच फ्राइज़, पर ये सभी से बेहतर है। देखिए आलू को इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेना है। अब छोटे टुकड़ों में काटना है इसका मतलब ये नहीं कि टुकड़े आप पतले करें, इस तरह से करने, एक जैसे और थोड़े से मोटे। इसके बाद सबसे पहले मैंने यहाँ पर गैस को ऑन कर लिया है, एक कढ़ाई रख दी और इसमें मैं डाल रही हूँ पानी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लगभग मैंने इसके अंदर ना एक गिलास जितना पानी डाला है, एक बड़ा गिलास जितना, और यहाँ पर नमक डाल दिया है थोड़ा सा। अब ये जो कटे हुए आलू के टुकड़े हैं ना वो हम डाल देंगे। अब देखिए आलू के टुकड़े बहुत ही छोटे हैं, तो अब ये जो आलू का नाश्ता है ना इसमें आलू के टुकड़े बस आपको पकाने हैं। ज़्यादा पका लेंगे तो ये टूट सकते हैं, ऐसा नहीं कीजिएगा। बस इसे आपको सिर्फ तीन से चार मिनट तक खुला ही पकाना है, ढककर नहीं। देख सकते हैं बस इस स्टेज पर गैस को बंद कर लीजिए और ये छान ले ताकि पानी निकल जाए और छन्नी में सिर्फ आलू आ जाए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं अब आलू को हम ठंडे पानी से, मतलब जो नॉर्मल हमारे नल में पानी आता है उससे हम वॉश कर लेंगे ताकि ये जो इसकी कुकिंग प्रोसेस है ना वो रुक जाए उधर ही। उसके बाद अब इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे और बाउल में निकालने के बाद इसके अंदर मैं डाल रही हूँ स्वाद के अनुसार नमक, इसी के साथ आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा मैंने इसके अंदर फूड कलर डाला है, रेड फूड कलर, आप चाहें तो नहीं भी डालें, एक चौथाई चम्मच अदरक लहसुन के पेस्ट और धनिया के पत्ते। अब आलू के अंदर हमें देखिए अच्छे से इसे मिला लेना है। यहाँ पर आलू के अंदर मैंने इसे अच्छे से मिला लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पर ले लिया एक कप कॉर्नफ्लोर और इसे हम डाल देंगे और आलू के अंदर इसे हम अच्छे से मिलाएंगे। ये नाश्ता बहुत ही आसानी से बन जाता है और खाने में इतना टेस्टी लगता है ना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आलू के अंदर अच्छे से मैं मिला ले रही हूँ। अब देखिए मैंने थोड़ा थोड़ा करके कॉर्नफ्लोर डाला है। पहले मैंने आधा कप डाला और फिर मैंने बाद में आधा कप डाला। टोटल मैंने इसके अंदर एक कप कॉर्नफ्लोर डाला है और देखिए आलू के अंदर अच्छे से मिला लिया है। सारे आलू के टुकड़े पर लग गया है। अब हम बिल्कुल थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, सबसे पहले मैंने इसके अंदर दो से तीन चम्मच जितना पानी डाला है और अच्छे से मिला लिया है। बस आलू और कॉर्नफ्लोर चिपक जाए उतना ही हमें इसके अंदर पानी डालना है, ज़्यादा पानी ना डालें। तो एक चौथाई कप पानी इसके अंदर मेरा लगा है, एक चौथाई कप से आधे कप जितना, उससे ज़्यादा नहीं डालना पानी, नहीं तो ये पतला हो जाएगा और हमें पतला नहीं चाहिए। इस तरह से बस ये चिपचिपा होना चाहिए, आलू पर चिपकना चाहिए, बस ऐसा ही। उसके बाद मैंने गैस को ऑन कर लिया, पैन रख दिया और इसमें मैंने पहले से ही तेल डाल दिया है। तेल अच्छे से गर्म हो रहा है, जब तक हमें क्या करना है, ये जो हमने बनाया है, एक करछी आती है ना, देखिए इस तरह से गोल जिससे हम सारी चीज़ें फ्राई करते पकौड़े वगैरह, उस पर आपको ये इस तरह से रखना है और अच्छे से सेट करना है। देखिए इस तरह से सेट हो गया है, तेल भी गर्म हो गया है, तो ये अपनी उंगलियों की मदद से धीरे धीरे हम इसी से ही तेल में डालेंगे। अब इसी तरह से हम सारी बनाएंगे तो एक करछी से आसानी से शेप भी आ जाएगा और बस इसी तरह से हम गरम गरम तेल में डालते जाएंगे और एक तरफ इसे हम अच्छे से पकने देंगे। जैसे ही पक जाए ना, उसके बाद ही इसे हमें इस तरह से पलटना है। और सच बता रही है, खाने में इतना टेस्टी लगता है ना, जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैंने इसके अंदर फूड कलर डाला है, आप चाहें तो नहीं भी डाल सकते हैं। दोनों तरफ इसे हमें अच्छे से फ्राई करना है, एकदम ऊपर से कुरकुरा हो जाए, क्रिस्पी हो जाए, अंदर तक अच्छे से फ्राई हो जाए। तो देख सकते हैं ये अच्छे से फ्राई हो गया है, तो बस इसे हम निकाल लेंगे। और आप इसे ऐसे ही खाएं, चाय के साथ लें या हरी चटनी या केचप या मेयोनीज़, सभी के साथ ये बहुत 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 ही बेहतरीन लगता है। तो घर पर आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स बताइएगा आपको रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.